ये एक आम कहावत है कि हाथी कभी नहीं भूलते हैं, लेकिन ये शानदार जानवर विशाल चलने वाली हार्ड ड्राइव से भी कहीं ज़्यादा है। जितना अधिक हम हाथियों के बारे में सीखते हैं, उतना अधिक ये प्रतीत होता है कि उनकी प्रभावशाली स्मृति एक अविश्वसनीय बुद्धि का केवल एक पहलू है, जो उन्हें पृथ्वी पर सबसे अधिक सामाजिक, रचनात्मक और परोपकारी प्राणी बनाता है। कई अन्य कहावतों के विपरीत हाथी स्मृति के ऊपर लिखी कहावत वैज्ञानिक रूप से सटीक है। हाथी अपने झुंड में हर सदस्य को जानते हैं। वो दृष्टि या गंध से तीस साथियों को पहचानने में सक्षम हो सकते हैं। ये पलायन करने पर या अन्य संभावित शत्रुतापूर्ण हाथियों का सामना करने के लिए एक बड़ी मदद है। वो खतरे का संकेत देने वाले विशेष संकेतों को भी याद रखते हैं और उनमें अंतर कर पाते हैं। इसके अलावा वो अपनी अंतिम यात्रा के लंबे समय बाद भी महत्वपूर्ण स्थानों को याद कर सकते हैं। लेकिन सबसे आकर्षक वो यादें हैं जो जीवित रहने से जुड़ी नहीं हैं। हाथी न केवल अपने झुंड के साथियों को याद रखते हैं, बल्कि उन जीवों को भी याद रखते हैं जिन्होंने उन पर एक मज़बूत प्रभाव छोड़ा हो। जैसे कि एक मामले में दो सर्कस हाथी जिन्होंने थोड़े समय के लिए एक साथ एक सर्कस में प्रदर्शन किया था, वो तेईस साल बाद रास्ता पार करते हुए एक दूसरे को देख खुशी से झूम उठे। ये मान्यता उनकी अपनी प्रजाति तक ही सीमित नहीं है। हाथियों ने उन मनुष्यों को भी पहचाना है जिनसे वो दशकों बाद मिले हों। इससे पता चलता है कि हाथी की याददाश्त उत्तेजनाओं की प्रतिक्रिया से परे है। उनके सिर के अंदर देखने पर हम ये जान सकते हैं कि ऐसा क्यों है। सभी भूमि स्तनपायी प्राणियों में सबसे बड़ा मस्तिष्क हाथी के पास है। साथ ही एक प्रभावशाली एंसेफलाइजेशन भागफल भी है। ये जानवर के शरीर के आकार के लिए हम जो अपेक्षा करते हैं, उसके सापेक्ष मस्तिष्क का आकार है और हाथी का ईक्यू लगभग उतना ही ऊँचा है जितना कि एक चिंपाजी का होता है। और दूर के संबंध के बावजूद अभिसरण विकास ने इसे उल्लेखनीय रूप से मानव मस्तिष्क के समान बना दिया है, जिसमें कई न्यूरॉन्स और सीनेप्स और एक उच्च विकसित हिप्पोकैम्पस और सेरेब्रल कार्टेक्स है। ये हिप्पोकैम्पस है, जो दृढ़ता से भावनाओं से जुड़ा हुआ है, वो दीर्घकालिक यादों में महत्वपूर्ण अभिनवों को एनकोड करके याद करने में मदद करता है। इस महत्व को अलग करने की क्षमता हाथी स्मृति को रटने से परे एक जटिल और अनुकूलनीय संकाय बनाती है। ये युवावस्था में सूखे से बचे हाथियों को सियानी उम्र में उसके चेतावनी संकेतों को पहचानने की अनुमति देता है। यही कारण है कि वृद्ध माता पिता वाले कुलों में जीवित रहने की दर अधिक होती है। दुर्भाग्य से ये वो भी है जो हाथियों को पोस्ट ट्रामेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर से पीड़ित होने वाले कुछ गैर मानव जानवरों में से एक बनाता है। दूसरी ओर सेरेब्रल कार्टेक्स समस्या को हल करने में सक्षम बनाता है, जिसे हाथी कई रचनात्मक तरीकों से प्रदर्शित करते हैं। वे समस्याओं से भी सहकारी रूप से निपटते हैं, कभी-कभी शोधकर्ताओं को पछाड़ते हैं और अपने सहयोगियों के साथ हेरफेर भी करते हैं और उन्होंने कई बदलावों के बाद दो टोकरियों में फलों की सापेक्ष मात्रा का ट्रैक रखते हुए बुनियादी अंक गणित को भी समझ लिया है। स्मृति और समस्या सुलझाने का दुर्लभ संयोजन हाथियों के कुछ सबसे चतुर व्यवहारों की व्याख्या कर सकता है, लेकिन ये कुछ ऐसी चीज़ों की व्याख्या नहीं करता जो हम अभी उनके मानसिक जीवन के बारे में सीखना शुरू कर रहे हैं। हाथी संवाद करने के लिए शरीर के संकेतों और स्वरों के उच्चारण से लेकर इंफ्रासाउंड रंबल तक हर चीज़ का उपयोग करते हैं, जिसे किलोमीटर दूर तक सुना जा सकता है।
और वाक्य रचना की उनकी समझ से पता चलता है कि उनकी अपनी भाषा और व्याकरण है। भाषा का ये ज्ञान सरल संचार से परे भी हो सकता है। हाथी अलग अलग रंगों और तत्वों को सावधानी से चुनकर और मिलाकर कला का निर्माण करते हैं। वो संगीत के बारह अलग अलग स्वरों को भी पहचान सकते हैं और धुनों को फिर से बना सकते हैं और हाँ, हाथी बैंड भी होते हैं। लेकिन शायद हाथियों के बारे में सबसे आश्चर्यजनक बात चतुराई से भी अधिक महत्वपूर्ण क्षमता है, सहानुभूति, परोपकारिता और न्याय की उनकी भावना। हाथी एकमात्र गैर मानव जानवर है जो अपने मृतकों का शोक मनाते हैं, उनके लिए दफनाने की रस्म निभाते हैं और कब्रों को देखने के लिए लौटते हैं। उन्होंने अन्य प्रजातियों के लिए भी चिंता जताई है। एक काम करने वाले हाथी ने एक खाली स्थान में लकड़ियों का लट्ठा डालने से इनकार कर दिया जहां एक कुत्ता सो रहा था। जबकि हाथियों ने घायल मनुष्यों का सामना करते हुए कभी-कभी पहरा दिया है और धीरे-धीरे उन्हें अपनी सूंड से सहारा भी। दूसरी ओर मानव गांवों पर हाथियों के हमले आमतौर पर बड़े पैमाने पर अवैध शिकार या हत्याओं के ठीक बाद हुए हैं, जो जानबूझकर बदला लेने का सुझाव देते हैं। जब हम इन सभी सबूतों पर विचार करते हैं, इस तथ्य के साथ कि हाथी उन कुछ प्रजातियों में से एक है जो खुद को एक दर्पण में पहचान सकते हैं, इस निष्कर्ष से बचना मुश्किल है कि वो जागरूक, बुद्धिमान और भावनात्मक प्राणी हैं। दुर्भाग्य से हाथियों के साथ मानवता का व्यवहार इसे प्रतिबिंबित नहीं करता है, क्योंकि वो एशिया में निवास स्थान के विनाश, अफ्रीका में हाथी दांत के अवैध शिकार और दुनिया भर में कैद के दुर्व्यवहार से पीड़ित हैं। ये देखते हुए कि अब हम हाथियों के बारे में क्या जानते हैं और वो हमें जानवरों की बुद्धि के बारे में क्या सिखाना जारी रखते हैं, ये सुनिश्चित करना पहले से कहीं अधिक महत्वपूर्ण है कि अंग्रेजी कवि जॉन डोने ने प्रकृति की महान कृति के रूप में जो वर्णित किया है वो दुनिया के कैनवास से गायब न हो। देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें पर क्लिक करें और कुछ नया सीखने का मौका कभी ना चूकें।